हेलो दोस्तों, आज बेंगलोर रेस थी, बहुत अच्छी गई। मतलब फर्स्ट तीन रेस बहुत ही अटपटी हो गई, क्योंकि एक नंबर मैंने दिया था, वो घोड़ा पैडक में सुपीरियर दिख रहा था, लेकिन गेट में फंस गया। तो मैंने ग्रुप में एक और तीन दिया था, तीन नंबर जीत गया, एक नंबर फोर्थ हो गया। सेकंड रेस में बोला था चार नंबर डेवेस प्लेस, मतलब वो घोड़े का नाम क्या था, फ्लेमिंगो रोड, वो घोड़ा फेवरेट खुल गया, लेकिन पचास पैसा प्लेस था, मैंने देखा था, वो घोड़ा थर्ड हो गया। थर्ड रेस में मुझे सात प्लेस पसंद थी, लेकिन घोड़ा पता नहीं क्यों फेवरेट खुला, फेवरेट बनता नहीं था, फिर भी मैंने उसको विन खेला, वो घोड़ा थर्ड हो गया। तो फर्स्ट तीन रेस में मेरा टेन के लॉस हो गया था। फोर्थ रेस में मैंने एक नंबर दिया था वीडियो में, वो जीत गया, और सात नंबर मैंने ईट किया था, थ्री सेवेंटी नाइन के जी घोड़ा का था, तो मैंने उसको खा लिया था, वो नहीं जीता। फिर फिफ्थ रेस में मैंने एक और तीन दिया, तीन नंबर जीत गया। और फोर्थ रेस में मैंने पाँच नंबर, सिक्स्थ रेस में पाँच नंबर दिया, वो जीता, और सेवन्थ रेस में तीन नंबर दिया, वो जीता। तो लास्ट के तीन रेस पास हुए हैं अपने, प्रॉफिट हुआ है। तो आई होप आपका दिन भी अच्छा गया हो। तो कुछ लोगों का, मेरा मानना है कि कुछ लोगों का पेशेंस बहुत कम होता है, क्योंकि एक दो घोड़े पिट जाते हैं तो लोग लेफ़्ट कर जाते हैं। इसीलिए मैं आपसे ग्रुप का लिंक नहीं पोस्ट करूँगा। अगर किसी को करना है तो आप मैसेज कर सकते हैं कमेंट्स में, मैं कमेंट्स पढ़ता हूँ। तो आई होप आप लोग समझते होंगे, क्योंकि जॉकी मैं नहीं हूँ, घोड़े मैं नहीं चलाता, इंसिडेंट पर मेरा कोई काबू नहीं है। घोड़ा कितना भी फिट दिखे, अगर वो घोड़ा गेट में फंस जाएगा तो मैं क्या कर सकता हूँ, जॉकी गिर जाएगा तो मैं क्या करूँ उसमें, वो सब मैं कुछ नहीं कर सकता। अगर घोड़ा अच्छा है लेकिन फेवरेट खुल रहा है तो क्या कर सकता हूँ, भाव तो मैं भी नहीं खोलता, तो ऐसा होता है। तो पहले तीन रेस पूरे पिट गए, लेकिन लास्ट तीन रेस घोड़े जीते हैं, प्रॉफिट हुआ है। आई होप आपका दिन भी अच्छा गया हो। तो चलिए ज़्यादा बात नहीं करते हैं, कल की बात करते हैं। 19 march 2023 mumbai की रेस है, इवनिंग रेस है, टोटल नौ रेसें हैं, बहुत लंबी कार्ड है, तो सारी रेस खेल कर कुछ नहीं है, कुछ रेसें खेलेंगे पैसा बन जाएगा आराम से। कार्ड बहुत ही अच्छा लग रहा है, बिल्कुल पैसा बनेगा। तो बात करते हैं first race the midnight madness trophy division two class five की रेस है, horse rater four to thirty, सोलह सौ मीटर की रेस है, चार बजे। यहाँ पर टेन हॉर्सेस हैं। यहाँ पर मेरी चॉइस है horse number two stunning visual, jockey K Nazil for place. Last time बहुत बैटिंग हुई थी, माल लगा था, लेकिन घोड़ा गेट से स्लो निकला था तो फिफ्थ हुआ था। कल ये घोड़ा गेट से निकला ठीक से तो प्लेस तो आ ही जाएगा। देखते हैं क्या भाव खुलता है। मेरे हिसाब से एटी नाइन्टी पैसा खुलेगा तभी खेलना, ज़्यादा भाव खुलता है तो इग्नोर कीजिए, फिर देखेंगे उसमें क्या करना है। लेकिन मुझे प्लेस में पसंद है घोड़ा। और दूसरा घोड़ा अगर देखना है।
तो यहाँ पर मेरी चॉइस है हॉर्स नंबर एट जाकापा चौकी जे चिनाय फॉर प्लेस। देखिए इन दोनों में से कौन से पर माल लगते, कौन से पर बैटिंग होती है, फिर जाके डिसाइड करके खेलिए। अब बात करते हैं second race the midnight madness trophy division one class five की रेस है horse rider four to thirty, सोलह सौ मीटर की रेस है फोर थर्टी को। यहाँ पर दस घोड़े हैं। यहाँ पर मेरी चॉइस है हॉर्स नंबर एट फ्रीडम जो कि सी एस जोधा फॉर इन प्लेस। ये घोड़ा डे बेस्ट प्लेस है। लास्ट टाइम बहुत बैटिंग हुई थी श्रीनाथ के नीचे, घोड़ा फोर्थ हुआ था। कल ये घोड़ा सर फोड़ के मर मरा के आना चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए। बेस्ट घोड़ा है कल के दिन का। और भी हैं एक दो, लेकिन ये घोड़ा प्लेस बिल्कुल बनता है। देखिए क्या भाव खोलता है, सब कुछ देखिए, माल लगता है कि नहीं, फिर जाके। ऐसा नहीं कि पाँच रुपये बैटिंग हो ही ना और घोड़ा थ्री सेवेंटी नाइन किलो का घोड़ा हो तो मत खेलना। देखिए ये घोड़ा बिल्कुल बनता है, लेकिन सब कुछ देखने के बाद। ओके, ऐसा नहीं लास्ट टाइम लगा था मुझे पसंद है, मेरे हिसाब से तो डे बेस्ट प्लेस होना चाहिए। बस फिटनेस ठीक हो, बैटिंग ठीक हो, माल लग रहा हो तो बिल्कुल खेलिए घोड़ा, प्लेस बिल्कुल बनता है। अब बात करते हैं third race the Pronto Pronto trophy class three की रेस है, horse rider forty to sixty six, twenty to thirty nine eligible, fourteen hundred metre की रेस है पाँच बजे। यहाँ पर छः घोड़े हैं। यहाँ पर मेरी चॉइस है horse number three fortunate son जो कि N S Parmar for place. अब बात करते हैं fourth race the Shapoorji Pallonji breeders Jubilant colts championship grade three term races, four horses colts and gelding three year old only, no allowance can be claimed. सोलह सौ मीटर की रेस है फाइव थर्टी को। यहाँ पर सात घोड़े हैं, वन टू की बैट है, लेकिन सिंगल घोड़ा हॉर्स नंबर टू क्रिस्टोफल चौकी पी ट्रेवर फॉर विन। ये घोड़ा लास्ट टाइम बहुत इंप्रेसिवली जीता था, मैंने ग्रुप में भी दिया था और वीडियो में दिया था। कल भी ये घोड़ा बिल्कुल जीतना चाहिए। अगर ठीक भाव खुलता है साठ सत्तर पैसे अस्सी पैसे तो खेलिए इसको गुड करके विन, घोड़ा आराम से जीतना चाहिए। लेकिन हॉट फेवरेट खुले तो दूसरे प्लेस देखिए, और दूसरा अगर कोई प्लेस आना चाहे आ सकता है तो वो मेरी चॉइस है हॉर्स नंबर वन बिलीव जो कि ए संदेश फॉर प्लेस। तो first choice horse number two Christoffel है। ये घोड़ा मतलब भाव खुलना चाहिए तो खेल सकते हैं, साठ सत्तर पैसा, तीस चालीस पैसे का तो इग्नोर कीजिए, चाहे जीत जाए तो जीत जाए, नहीं तो रेस को इग्नोर कीजिए। लेकिन फर्स्ट चॉइस मेरी हॉर्स नंबर टू है क्रिस्टोफल जो कि पी ट्रेवर। एक नंबर पसंद है संदेश का घोड़ा, देखते हैं क्या प्लेस खुलता है फिर डिसाइड करेंगे। अब बात करते हैं fifth race the horse breeders Jubilant fillies championship grade three term races, four horses three year old only, no allowance can be claim. सोलह सौ मीटर की रेस है छः बजे। यहाँ पर मेरी चॉइस है हॉर्स नंबर वन वाइकी की जो कि N S Parmar for in place, जीतना चाहिए विदाउट एनी थ्रेट। देखते हैं क्या भाव खुलता है।
भाव के अकॉर्डिंग ही खेलते हैं। अब बात करते हैं six race, the J Rustomjee Sopariwala trophy term races for maiden horses three year only, no allowance can be claimed. हज़ार मीटर की रेस है सिक्स थर्टी को। यहाँ पर मेरी चॉइस है हॉर्स नंबर वन फाइव माइशारा जो कि शेष जोधा फॉर इन प्लेस। यहाँ पर भी सात घोड़े हैं, वन टू की बैट है, नहीं तो आठ नंबर प्लेस अच्छा है सेनोटा डी, लेकिन वन टू की बैट हो गई है तो पाँच नंबर को इन प्लेस के लिए घोड़ा अच्छा है, जीतना चाहिए। अब बात करते हैं seventh race, the JP Vajifdar trophy class four की रेस है, horse rated twenty to forty six, zero to nineteen eligible. Fourteen hundred metre की रेस है सात बजे। यहाँ पर नौ घोड़े हैं। यहाँ पर मेरी चॉइस है horse number three Lord Phoenicia jockey Haridas Gore fourth place may be win. चार पाँच रुपये या छः रुपये खुलता है तो इसको इन प्लेस के लिए घोड़ा अच्छा है, प्लेस बिल्कुल आना चाहिए, घोड़ा प्लेस से हटना नहीं चाहिए। देखिए क्या भाव खुलता है, अगर दस पंद्रह बीस रुपये खुलता है तो इग्नोर कीजिए, तो अगर पंद्रह बीस खुलता है तो इसको इग्नोर करके आप चार की प्लेस के लिए, अगर चार पाँच रुपये तीन नंबर खुलता है तो इसको इन प्लेस के लिए। घोड़ा मेरे हिसाब से हैंडीकैप में है, घोड़ा बिल्कुल प्लेस आना चाहिए हॉर्स नंबर थ्री। अगर नहीं आता, बहुत हेवी ओड्स खुलता है तो चार की प्लेस के लिए। अब बात करते हैं eighth race, the Phoenix Tiger trophy division one class five की रेस है, horse rate है four to thirty, five years old and over, बारह सौ मीटर की रेस है साढ़े सात बजे सेवन थर्टी को। यहाँ पर टेन हॉर्सेस है। यहाँ पर मेरी चॉइस है horse number three Spirit Bay जो कि S German for in place. देखिए एक नंबर के साथ भागा हुआ है, अभी एक नंबर पे छः किलो का पेनल्टी है और इसको चार किलो की, मतलब जिस रेस में एक नंबर जीता था उसी रेस में तीन नंबर सेकंड हुआ था, उसी दिन एक नंबर को ड्राइवर ही चला रहा था, तो अभी उसमें छः किलो प्लस है और इसमें चार किलो प्लस है, तो तीन नंबर बेटर है इससे। तो कल ये घोड़ा मेरे हिसाब से day best win place win होना चाहिए, नहीं तो प्लेस तो बिल्कुल आता है, बिल्कुल आएगा बिना किसी डाउट के। तो देखिए क्या भाव खुलता है। तीन number eighth race horse number three Spirit Bay जो कि S German for win place. अब बात करते हैं ninth race, last race, the Phoenix Tiger trophy division two class five की रेस है, horse rated four to thirty, five year old and over, बारह सौ मीटर की रेस है आठ बजे।
यहाँ पर टेन हॉर्सेस हैं। यहाँ पर मेरी चॉइस है हॉर्स नंबर सिक्स टैश पेश, जो कि T S Jodha for win place. Place मिले तो प्लेस गुड करके खेलिए। तो कार्ड बहुत अच्छा है, थोड़ा संभल के खेलिए, बाकी हम ग्रुप में डिसाइड करेंगे जो भी होगा। मैं आज लिंक नहीं दूंगा, जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं मैसेज कर सकते हैं, और जो लोग हमेशा साथ रह सकते हैं वही करें। ऐसा नहीं कि आज एक घोड़ा पिट गया तो लेफ्ट कर जाओ, ऐसा बिल्कुल मैं पसंद नहीं करता। तो जो लोग साथ देना चाहते हैं, हमेशा ग्रुप में रहना चाहते हैं, वही लोग करें, क्योंकि खेलने में तभी मज़ा आता है जो सब लोग खेलते हैं। एक घोड़ा पिट गया तो कवर की कवर भी करके दूंगा, ऐसा नहीं कि आपका लॉस मैं कराऊंगा, कभी नहीं कराऊंगा आपका एक पैसे का लॉस, चाहे कुछ भी हो जाए। आज भी मैंने तीन रेस से लॉस कराई थी, लेकिन लास्ट में सबका कवर कराया, लास्ट सब प्रॉफिट गए हैं। तो इतना भरोसा रखेंगे तभी खेल सकते हैं, नहीं तो रहने दीजिए। तो आज के लिए इतना ही। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। आपको वीडियो कैसी लग रही है कमेंट में बताइए। फिर मिलते हैं परसों दिल्ली की रेस में। Good night, good bye.